जहरीली शराब के लिए ड्रोन मंगाए नीतीश कुमार, कहे हेलीकॉप्टर से शराब पकड़ेंगे। कल भी हमारे बगल में ड्रोन उड़ा रहा था, लोग बोला शराब पकड़ेंगे। कहाँ उड़ा रहा था? जहाँ मुख्यमंत्री घर से 500 मीटर की दूरी पर। इसका मतलब हिजड़ा किसी धर्म को नहीं मानता है क्या? आपको जानकारी होगा और इस देश के बच्चा बच्चा को जानकारी है कि वह ट्रांसजेंडर जिस फैमिली से पैदा होता है उस फैमिली में जो धर्म रहता है उसको वो एडॉप्ट करता है, वह भी भगवान राम को मानता है। ड्रोन उड़ा रहा था कि भैया पकड़ेंगे, ये सब बिल बनाने की बात है। जहरीली शराब बिकवा कौन रहा है? प्रशासन। तो मुख्यमंत्री इसकी जिम्मेदारी ले, केस होना चाहिए मुख्यमंत्री पर, जो गृह विभाग के मिनिस्टर है उस पर केस होना चाहिए कि रामचरितमानस पर विरोध करने वाले लोग हिजरा है, तो इसका मतलब हिजरा को नीतीश कुमार का पार्टी हे मानता है, गलत दृष्टिकोण से देखता है।
लगातार विवादित बयान दिए जा रहे हैं आरजेडी के मंत्रियों के द्वारा और आज जिस तरीके से एक बार फिर से जेडीयू की तरफ से बड़ा बयान आ गया है। महेश्वर सिंह जो जेडीयू के एमएलसी हैं, उन्होंने शिक्षा मंत्री को हिजरा तक बता दिया। इसके बाद bihar की सियासत पूरी तरीके से गर्म हो चुकी है। हम बात करेंगे आज इस बयान को लेकर NCP के यूथ प्रदेश अध्यक्ष भाई सुधाकर से और जानेंगे, ये भी लगातार किसी न किसी बात को लेकर हमेशा आप मुद्दा उठाते रहते हैं। सुधाकर जी, कैसे देखते हैं आज जो जेडीयू के एमएलसी ने एक बार फिर से महेश्वर सिंह ने कह दिया है शिक्षा मंत्री को कि वो हिजड़ा है, तो हिजड़ा का मतलब क्या होता है?
देखिए, सबसे पहले ये सोचना है, मेरा नाम है Bhai Sudhakar. इस लोकतांत्रिक विधि व्यवस्था में वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो राजनीति चल रही है, बड़ी हास्यास्पद बातें हो रही है, जिससे कि इस राज्य की आंतरिक व्यवस्था लोगों के मन में द्वेष उत्पन्न हो। अब समझिए कि जो आरजेडी से जो मंत्री हैं मेहता जी, मेहता जी दस प्रतिशत सवर्णों को गाली देते हैं, उनको कौन ठेकेदारी दिया गाली देने का? सवर्णों को गाली देने का उनको ठेकेदारी कौन दे दिया? आप कहते हैं दस प्रतिशत लोग जो हैं सवर्ण के, ये बात कहाँ से हुई? शिक्षा मंत्री आरजेडी से हैं, उन्होंने उन्होंने भी यही बात कही कि रामचरितमानस, रामचरितमानस को तुलसीदास ब्राह्मण थे, परंतु वाल्मीकि क्या थे? तो जब वाल्मीकि से बड़े तो नहीं है शिक्षा मंत्री। और यह जो 10 परसेंट आरक्षण में सवर्णों को जो टारगेट किया जा रहा है, और इसमें वर्तमान Bihar सरकार नीतीश कुमार जी मौन समर्थन दे रहे हैं, तेजस्वी यादव मौन समर्थन दे रहे हैं, कोई कार्रवाई नहीं किया ये लोग। तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं भी सवर्ण से आता हूं, इसका यह मतलब नहीं है कि आप गाली दें और हम सहजता से सुनकर बर्दाश्त करते रहे, या बर्दाश्त से बाहर की पॉलिटिक्स हो रही है। ऐसा नहीं कि सड़क पर उतरकर फिर हमें अपने शौर्य और पराक्रम को दिखाना पड़े। आप लोग गाली देते हैं, आप समझिए कि आप किसी एक व्यक्ति को गाली नहीं दिए। पहले रामचरितमानस पर आवाज़ उठाए, आज जदयू का एमएलसी महेश्वर सिंह जी कहते हैं हिजरा।
महेश्वर सिंह।
हिजरा का मतलब समझ रहे हैं ट्रांसजेंडर। इसका मतलब हिजरा किसी धर्म को नहीं मानता है क्या? आपको जानकारी होगा और इस देश के बच्चा बच्चा को जानकारी है कि वह ट्रांसजेंडर जिस फैमिली से पैदा होता है उस फैमिली में जो धर्म रहता है उसको वो एडॉप्ट करता है, वह भी भगवान राम को मानता है। तो आज जो जदयू के एमएलसी महाराणा प्रताप का जो ये है लोग अवसर पर जो किए हैं कार्यक्रम patna में है, संजय सिंह जी जदयू के एमएलसी हैं, और यह इस समाज के लोगों का भीड़ जुटाकर मानवर मुख्यमंत्री को दिखाए कि हमको पूरे bihar का क्षत्रिय समाज हमारे साथ है। और क्षत्रिय के जो धर्म मानता है कि भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम राम हमारे भी भगवान हैं, मैं क्षत्रिय नहीं हूँ, हमारे भी भगवान हैं, आपके भगवान हैं, और वाल्मीकि जी जिन्होंने रामायण लिखी उनके भी भगवान थे।
लेकिन एक विवाद पूरा तेजी से बढ़ गया है जदयू में। उपेंद्र कुशवाहा ने कह दिया है कि बड़े-बड़े नेता जो हैं जदयू के वो बीजेपी के संपर्क में हैं। उसके बाद से ही लगातार bihar में इसको लेकर भी सियासत शुरू हुई। इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, बड़े नेता जो भी बीजेपी के संपर्क में हैं, ये इसलिए कहा जा रहा है कि अभी जैसे सुधाकर सिंह का मामला आया, उसने बोला कि सारा कृषि डिपार्टमेंट चोर है, इस्तीफा दिया और मैं चोर का सरदार हूँ क्योंकि मैं मंत्री हूँ। उन्होंने अपनी नैतिकता के आधार पर एक मैसेज दिया bihar को, इसको समझना होगा कि एक मैसेज दिया कि मैं सारा कृषि विभाग का पदाधिकारी चोर है और मैं उसका सरदार हूं, तो जिम्मेदारी हमारी भी आती है। उसने अपनी नैतिक जिम्मेदारियों का निर्वहन करते हुए रिजाइन कर दिया। ठीक है, अब उस पर किसी व्यक्ति का यह आरोप हो कि भाजपा के गठबंधन में है, कि आरजेडी गठबंधन में है, कि जेडीयू के गठबंधन में है, या अमुक अमुक किसी पार्टी के गठबंधन में है, ये आप लोगों का काम है कि यह आकलन करना कि कौन किसके पार्टी में है, बदला।
क्या लगता है गठबंधन टूट जाएगा bihar में? फिर से नीतीश कुमार पल-, पलटी मार सकते हैं?
नीतीश जी नीतीश जी अपने मंत्री से, उसके सहयोगी साथी है ना आरजेडी, अपने मंत्री से सारे सवर्णों को गाली दिलवा रहे हैं। अभी दो दिन पहले आप, आपका आलोक मेहता जी गाली दिए हैं सवर्णों को। आलोक मेहता जी को कौन ठेकेदारी दिया? नीतीश कुमार ने ठेकेदारी दिए।
तेजस्वी तो कह रहे हैं ए टू जेड की पार्टी है।
तेजस्वी जी इसीलिए कर रहे हैं कि तेजस्वी जी को bihar का मुख्यमंत्री बनना है, तो नीतीश जी कुछ कहेंगे उसमें वह चुपचाप सोए रहेंगे, क्योंकि उनकी मंशा है कि bihar की राजनीति, bihar का सत्ता हमारे अधीन आ जाए। और नीतीश कुमार पीएम का फेस है, वह तेजस्वी जी को ही दिखाई देता। आप भी मीडिया हैं, दिन भर आपका भी चैनल बहुत खरा खोटा पूछता है, तो आप भी देखते होंगे कि नीतीश जी को तेजस्वी एंड कंपनी छोड़कर कौन कहता है कि प्रधानमंत्री का फेस है?
लेकिन हमारे पार्टी के राष्ट्रीय नेता शरद पवार का नाम आप लोगों सुने।
अंतिम सवाल, जहरीली शराब से आज मौतें हुई है, कल रात में फिर से जो है सारण में फिर से मौत हुई है, क्या?
कई बार यह प्रश्न आपका आया है, भाई साहब जहरीली शराब के लिए ड्रोन मंगाए नीतीश कुमार, कहे हेलीकॉप्टर से शराब पकड़ेंगे। कल भी हमारे बगल में ड्रोन उड़ा रहा था, लोग बोला शराब पकड़ेंगे। कहाँ उड़ा रहा था? जहाँ मुख्यमंत्री घर से 500 मीटर की दूरी पर ड्रोन उड़ा रहा था कि भैया पकड़ेंगे। ये सब बिल बनाने की बात है। जहरीली शराब बिकवा कौन रहा है? प्रशासन। तो मुख्यमंत्री इसकी जिम्मेदारी ले, केस होना चाहिए मुख्यमंत्री पर, जो गृह विभाग के मिनिस्टर है उस पर केस होना चाहिए कि जब आप शराब बंद करिए, शराब कैसे मिल रहा है, नहीं मिलना चाहिए। तो ये सब ऊपर से बनाया हुआ चीज़ है। सबसे दुख की बात यह है कि आज के समय में सवर्णों को नीतीश कुमार जी गाली दिलवा रहे हैं।
तो देखिए, साफ तौर से कह सकते हैं कि Bhai Sudhakar ने सीधे तौर पर कहा कि स्वर्णों को गाली नीतीश कुमार दिलवा रहे हैं। अंतिम सवाल क्या कहें?
हाँ, अंतिम सवाल है कि आप बताइए कि जनता दल यूनाइटेड के लोग कहते हैं, नेता कह रहे थे आज मंच पर रामचरितमानस के अपोजिशन में कह रहे थे, आरजेडी पर कमेंट कर रहे थे, और यह भूल गए कि हिजरा भी हमारे ही समाज का लोग है, उसको भी इस लोकतंत्र का अधिकार है। तो आप कैसे समझ गए एमएलसी, जदयू के एमएलसी यह बात कैसे जान गए कि हिजरा राम को नहीं मानता है? और खुले मंच पर आप हिजरा यानी किसी, किसी एक विशेष समुदाय को आप नीचा दिखाने का काम किए हैं। तो हमाम में सब नंगे हैं, आपका मंत्री बेवकूफ़ की तरह बात कर रहा है। तो आज जो मिलर स्कूल में कार्यक्रम किया है लोग, आज जो मिलर स्कूल कार्यक्रम में महाराणा प्रताप जी के इसमें जो कार्यक्रम ये लोग रखा, जिसमें पूरे bihar के क्षत्रिय समाज को ये लोग जमा किया था, इसीलिए कि नीतीश कुमार को दिखाकर मंत्री पद पालें, उसी सभा में आज एक विशेष समुदाय जो कि ट्रांसजेंडर समुदाय है उसके बारे में उसी का एमएलसी कहता है चिल्लाकर कि रामचरितमानस पर विरोध करने वाले लोग हिजरा है। तो इसका मतलब हिजरा को नीतीश कुमार का पार्टी हे मानता है, गलत दृष्टिकोण से देखता है ट्रांसजेंडर को, तो दोषी वह भी है। इस स्टेटमेंट पर समस्त हिजरा समाज को से नीतीश कुमार को स्वयं माफ़ी मांगना चाहिए कि हमारा मंत्री आपको माने आप देखिए इस राज्य में दलित बोला जाता है, इस शब्द का चेंज हुआ है इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में। आप हिजरा को कहते हैं सब जने, ये तो जो राम रामचरितमानस को नहीं मानता उसको हिजरा बोल दिए आप कि हिजरा, हिजरा भी तो धर्म मानता है। अगर वह मुस्लिम समुदाय में है तो उसको मानता है, अगर वह हिंदू समाज परिवार में पैदा हुआ तो रामचरित को मानस को मानेगा। तो यह सब जो है वर्तमान समय में बेवकूफ़ हो गए हैं। बेवकूफ़ ही हम कहेंगे, क्योंकि बेवकूफ़ इसलिए कि मानवर नीतीश कुमार मौन समर्थन उसको दे रहे हैं और ये लोग नाटक कर रहा है, सारा हिंदू को गरिया रहा है।
तो देखिए, सीधे तौर पे कह सकते हैं कि NCP की ओर से लगातार जो है Bhai Sudhakar ने आवाज़ उठाने के काम किया और सीधे तौर पर उन्होंने कह दिया है कि स्वर्णों को गाली दिलवाने का काम नीतीश कुमार ही कर रहे हैं। आखिर ट्रांसजेंडर को क्यों उस समाज से अलग माना जाता है? वो भी हमारे समाज के ही हैं, राम राम को मानने वाले हैं, धर्म को मानने वाले लोग हैं, तो फिर उन समाजों को उनकी ही पार्टी के लोग गाली क्यों दे रहे हैं? अपने सहयोगी रवि के साथ बने रहे TheHdNews के लिए और देखते रहे।